नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। 16 अक्टूबर को cwc की मीटिंग होती है जिसमें sonia gandhi ने तमाम नेताओं को ये नसीहत दी कि अगर आपको कोई परेशानी है तो आप हमसे डायरेक्ट मुखातिब हो, बातचीत करें, मीडिया के सहारे अपनी बात ना रखें। लेकिन इसके बावजूद आज पंजाब में कई ऐसे नेता हैं जिन्होंने अपने मनमाने की। सबसे पहले तो मनीष तिवारी जो उनके सांसद ही हैं, उन्होंने हरीश रावत पर जमकर हमला बोला, उन्हें यहाँ तक कि गटर छाप बता दिया। उन्होंने कहा कि मछली जैसे बेचे जाते हैं, बच्चों की तरह आप लोग लड़ाई कर रहे हो। दूसरी तरफ नवजोत सिंह सिद्धू ने बहुत दिनों के बाद अपनी चुप्पी तोड़ी है। कैप्टन अमरिंदर, हरीश, हरि, हरसिमरत कौर, इन लोगों के बीच जो पाकिस्तान के मसले चल रहे चल रहे थे, जो तस्वीरें शेयर की जा रही थी, उसको लेकर अब नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा कि फिर से कांग्रेस पंजाब के मुद्दों पर ही लौट आए और पाकिस्तान जैसे मुद्दों पर बातचीत ना करें। सवाल ये है कि क्या ये जो नेता तमाम लोग अपनी मनमाना कर रहे हैं, चाहे वह हरीश रावत हों या फिर मनीष तिवारी या फिर नवजोत सिंह सिद्धू, क्या इसलिए कि आखिर sonia gandhi को ये लोग अध्यक्ष नहीं समझते या फिर उनका कोई डर इन लोगों के मन में नहीं है? इन्हीं तमाम सवालों पर जिक्र करेंगे। नेहा इस वक्त मेरे साथ है। नेहा, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला सवाल, sonia gandhi ने cwc की मीटिंग में जो अपनी बात रखे, जो तीखे सवाल किए, जो नेताओं को समझाया, उसका नेताओं पे असर नहीं पड़ा, क्या वजह हो सकता है?
देखिए, जो अभी cwc की बैठक हुई थी, sonia gandhi ने की थी, उसमें sonia gandhi ने साफ-साफ यही बताया था कि अ, किसी को भी अगर मेरी पार्टी की ही बात करी, वैसे तो वो विपक्ष पार्टी के बारे में बात कर रही थी, लेकिन उन्होंने अपनी पार्टी को लेकर भी बोला था कि किसी भी व्यक्ति को अगर कोई बात करनी है तो वो मुझसे डायरेक्ट आके करे, मीडिया का सहारा नहीं। लेकिन आपने देखा जस्ट उसके 24 घंटे भी पूरे नहीं होते, नवजोत सिंह सिद्धू ने अपना एक उनको चिट्ठी लिखकर अपनी मांगों के बारे में ट्विटर पे उन्होंने ट्वीट की थी, तो ये तो साफ-साफ उनकी बातों का उल्लंघन हो गया था। और अभी जैसे कि आपने अभी बताया कि हरीश रावत और मनीष तिवारी के बीच में जो ट्विटर पर एक दूसरे के ऊपर तंज कसे जा रहे हैं, उनकी भाषा को लेकर उन्होंने अभद्र भाषा का प्रयोग किया है, तो कहीं ना कहीं इसमें साफ नजर आ रहा है कि sonia gandhi की कोई अब मानना ही नहीं चाह रहा है पार्टी में। sonia gandhi का इस्तीफा चाह रहे हैं शायद, मेरे ख्याल से ऐसा हो सकता है। अब वो क्यों इन बातों का उल्लंघन कर रहे हैं ये तो पार्टी के लोग ही जानते हैं, वो पार्टी के व्यक्ति जानते हैं कि वो क्यों sonia gandhi की बातों का इतना उल्लंघन कर रहे हैं। एक तरफ से देखा जाए तो sonia gandhi को पार्टी आलाकमान भी बोला जाता है, उनको पार्टी के एक मतलब वरिष्ठ नेता ही समझिए, काफी उम्र दराज है वो, फिर भी उनकी बातों का इतना उल्लंघन किया जा रहा है, ये बहुत गलत चीज है।
बिल्कुल। दूसरी बात ये कि मनीष तिवारी जिसका हमने जिक्र किया, उन्होंने कहा कि हरीश रावत बच्चों जैसे करते हैं। उन्होंने इस बात के तर्ज पे कहा कि पंजाब में कांग्रेस के अंदर जो ड्रामा चल रहा है, जो नवजोत सिंह सिद्धू के नखरे हैं, और इन लोगों के नखरे को ठीक करने के लिए हरीश रावत को भेजा गया था, जो उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। लेकिन इसके बावजूद मसला सुलझा नहीं, वो खुद ही उलझ कर चले आए। क्या यहाँ पर हरीश रावत, कैप्टन अमरिंदर और नवजोत सिंह सिद्धू का जो खिचड़ी पकाया हुआ, जो रायता फैला हुआ ड्रामा है, इसको देखते हुए क्या मनीष तिवारी अभी इस वक्त सही है कि जिस तरह से उन्होंने गटर भाषा का कहा, बच्चों जैसे लड़ते हुए कहा, क्या वो इस वक्त मनीष तिवारी सही है अपने बयान पे?
नहीं देखिए अ, अगर जो पार्टी के अंदर की कला है वो एक अलग है, लेकिन आप एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप किसी को इस तरीके की भाषा का यूज़ नहीं कर सकते हैं किसी के लिए, चाहे वो कोई भी हो।
हम्म। हम्म।
आप उनको कुछ और बोल सकते थे, जहाँ अगर आपने ये बात बोली है, मनीष तिवारी ने ये बोला कि आप बच्चों की तरह लड़ते हैं, वो जायज़ है, वो बोल सकते हैं, लेकिन एक गटर भाषा का प्रयोग करना वो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, ये एक बहुत ज़्यादा गलत बात है।
बिल्कुल।
और आप एक पॉलिटिशियन, आप एक राजनीति में एक दायरे के अंदर में रह के आप इस तरह की, हाँ सांसद भी है, सांसद उस मतलब इतने सारी इतनी अच्छे पद पे बैठने के बाद आप इस तरह की क्या भाषा का यूज कर रहे हैं, क्या जनता के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा इसका?
एग्जैक्टली, सांसद भी आप।
तो ये अगर एक नजरिए से देखा जाए कि आप किसी को इस तरीके कमेंट्स नहीं कर सकते हैं, आप करना आप एक दायरे में रह के बोलिए, आपको जो भी बोलना है।
बिल्कुल। एकदम, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन सवाल अब दूसरे मुद्दे पे आते हैं। नेहा, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि एक पाकिस्तान का नया मसला छिड़ गया था। आज इंडिया पाकिस्तान के मैच भी होने वाले हैं। तमाम दर्शक जो क्रिकेट प्रेमी हैं वो क्रिकेट, भारतीय क्रिकेट टीम के लिए दुआएं कर रहे हैं। सवाल दूसरा ये है कि जो पूर्व केंद्रीय मंत्री रही हैं हरसिमरत कौर और कैप्टन अमरिंदर के बीच और नवजोत सिंह सिद्धू की जो पत्नी है नवजोत कौर, उनके बीच में ना पाकिस्तान को लेकर ड्रामा एक छिड़ गया था कि कौन किसका दोस्त है, सब तस्वीरें शेयर कर रहे थे। लेकिन इन तमाम चीज़ों पे बहुत दिनों के बाद नवजोत सिंह सिद्धू ने एक अपनी चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा है कि वापस मुद्दों पे आए, उन्होंने नसीहत दिया तमाम नेता को। क्या ये वाकई में मान लिया जाए कि एक जिम्मेदार नेता होने के नाते ये बयान आया है या फिर इसके पीछे भी कोई रा-, राजनीति है?
देखिए अ, अगर उन्होंने ऐसा बयान दिया है अ, तो बिल्कुल सही दिया है, क्योंकि जो एक दूसरे के दोस्त के बारे में कि कौन किसका दोस्त है, कि तस्वीरें शेयर हो रही हैं, जैसे कि अभी अमरिंदर सिंह की एक अ, पिक्चर शेयर अ, मतलब वायरल हुई थी, उसमें उनकी दोस्त थी जो वो उसको आईएसआई अ, बताया जा रहा था कि ये बहुत गलत है, ये पाकिस्तानी आईएसआई एजेंट है, ऐसा कुछ सुनने में आ रहा था और खबरों में भी आ रहा था।
हम्म। एग्जैक्टली। हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन आप एक चीज़ देखिए, आपकी आप अपनी पार्टी पे ध्यान दीजिए, तो कहीं ना कहीं नवजोत सिंह सिद्धू ने अगर ये बात बोली है, अपना ऐसा बयान दिया, तो बहुत सही बोला।
बिल्कुल।
आप किसी की पर्सनल लाइफ में घुस के ना घुसकर पार्टी पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, चुनाव आने वाले हैं उनमें ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि अगर एक तरफ देखा जाए तो पंजाब में कितने दिनों से काफ़ी बवाल मचा हुआ है, उस बवाल को बंद कीजिएगा किसी की पर्सनल लाइफ शेयर ना करके।
ये बहुत ज़रूरी बात है। एक सवाल और है जो बहुत बड़ा सवाल है नेहा, आ, कि क्या ये एक तरफ आप देख रही हैं कि नेताओं के अलग-अलग बयान आ रहे हैं। आपने बाखूबी कहा कि एक सांसद के के भाषा में गटर छाप जैसे शब्दों का इस्तेमाल अच्छा नहीं लगता। तो तमाम जो कपिल सिब्बल, गुलाम नबी आज़ाद, मनीष तिवारी, हरीश रावत, नवजोत सिंह सिद्धू और भी कई ऐसे दिग्गज जो नेता हैं जो अपने में लड़ते रहते हैं मीडिया के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से, लेकिन सोनिया गांधी तक बात पहुंचना बहुत मुश्किल हो जाता है, वहां उनसे डायरेक्ट नहीं हो पाता। क्या ये नेता खुद में लड़ झगड़ कर क्या सोनिया गांधी का वाकई में इस्तीफा करा देंगे, या इन लोगों के ड्रामा को देखने देखते ही क्या सोनिया गांधी खुद इस्तीफा दे देंगे? क्या लगता है आपको?
देखिए, जिस तरीके से ये लोग बयानबाजी करते हैं, तंज कसते हैं एक दूसरे के ऊपर, ये गलत है।
हम्म हम्म। हम्म।
और जैसे कि आप अभी आपने बताया था कि cwc की बैठक में सोनिया गांधी ने ये बोलने के लिए बिल्कुल मना किया, मतलब ऐसा करने के लिए बिल्कुल मना किया था कि आप सोशल मीडिया का सहारा ना लें।
हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन अब हमें उल्टा ही देखने को मिल रहा है। जब से ये बात बोली है cwc की बैठक में, उसके बाद तो ये सब कुछ और ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और जितने भी नेता हैं एक दूसरे के ऊपर ट्विटर पर तंज कसते हैं, एक दूसरे को बोलते हैं, तो कहीं ना कहीं सब मिलकर ऐसा सोच ही रहे हैं, एक अनुमान लगा सकते हैं हम छोटा सा कि सोच ही रहे हैं कि सोनिया गांधी को अब अपना पद छोड़ देना चाहिए, उनकी जो जिम्मेदारियां हैं उनसे उनको अब एक तरफ होके बैठ जाना चाहिए।
हम्म।
ऐसा ऐसा हो सकता है।
ये बहुत एग्जैक्टली, ये बहुत बड़ी बात है। चलिए एक आखिरी सवाल है नेहा आपसे, और वो ये है कि कांग्रेस के खेमे में जो चल रहा है वो तो ठीक है, कांग्रेस के अंदर जो अंतरकला चल रहा है वो भी ठीक है, कांग्रेस के अंदर जो खिचड़ी पकाई जा रही है ये भी ठीक है, लेकिन इन सब का चुनाव में क्या फ़ायदा होगा? अब सवाल मेरा ये है, आप सोचेंगे कि ऐसा सवाल क्यों, क्योंकि हरीश रावत जो पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे, कांग्रेस के प्रभारी भी रहे हैं अभी पंजाब में, अभी उन्हें बदल दिया गया। तो सवाल ये है कि उन्होंने आखिर किस तंज पे कसा कहा होगा कि ये जो अंतरकला चल रही है, ये जो नाराजगियां चल रही हैं, इससे कांग्रेस को फायदा होगा, चाहे वो पंजाब चुनाव में या यूपी चुनाव में। तो ये मेरे समझ के बाहर है कि इसका फायदा पंजाब कांग्रेस को कैसे मिलेगा, चाहे किसी भी राज्य में। ये मैं आपसे जानना चाहता हूँ।
और देखिए, अगर हम अ, अपने विचार से अगर मैं कहूँ तो शायद उन्होंने ऐसा इसलिए बोला होगा क्योंकि अगर ये कलह चल रही है, क्योंकि मतलब किसी के ऊपर कांग्रेस का इतना फोकस नहीं था, लेकिन जब से पंजाब के अंदर ये कलह चली है अ, मतलब एकदम फोकस हो गई है पंजाब कांग्रेस, तो खासकर फोकस हो गई है, सबकी नज़र कांग्रेस पार्टी के ऊपर रहने लग गई है कि अब पंजाब में अगला क्या हो सकता है, अब कौन इस्तीफा दे सकता है।
हम्म। हाँ। हम्म।
जिस तरीके से इस्तीफे हुए, अब लोगों को ये लगता है, जनता को ये लगता है कि कांग्रेस में अब क्या बड़ा बदलाव हो सकता है, सोनिया गांधी क्या बड़ा बयान दे सकती है। तो कहीं ना कहीं हरीश रावत ने ये सोच समझ कर बोला है कि इसलिए अब जनता का जो मतलब एक फोकस बना हुआ है वो कांग्रेस के ऊपर बना हुआ है, तो इसीलिए विधानसभा चुनाव में भी फोकस जो है वो कांग्रेस के ऊपर ज्यादा रह सकता है।
ज़्यादा रह सकता है बिल्कुल, अ, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन अब देखते हैं कि जो ये नेताओं के ड्रामे चल रहे हैं, इस पे आला कमान का क्या रुख रहता है, या क्या फिर कोई मीटिंग होती है जिसमें इन तमाम लोगों को जो है डांट पड़ने वाली। बहुत बहुत शुक्रिया नेहा, हमें इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9news। नमस्कार।